हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो एक डिमांडिंग वीडियो। तो मेरे पास कमेंट आए थे, उन्होंने बोला था कि सर आप Asthma पे एक वीडियो लाइए, और एक भाई ने ये भी कमेंट किया था कि सर Asthma का परमानेंट Treatment के बारे में आप हमें मेडिकेशन बताइए। तो चलिए फिर आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें समझो कि Asthma एक्चुअल में होता क्या है। तो जो Asthma वो एक तरह की सांस की बीमारी होती है। तो उसमें होता क्या, अगर किसी भी व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो हम उसको Asthma बोलते हैं। तो चलिए अब इसको मेडिकल की भाषा में थोड़ा बहुत समझ लेते हैं। तो जो हमारा जो लंग्स होता है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक लंग्स से रिलेटेड एक इन्फेक्शन होता है। तो जो हमारे लंग्स होते हैं उसके अंदर एक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम ब्रोंकस बोलते हैं। जब ब्रोंकस के अंदर क्या होता है कि उसमें म्यूकस जमा हो जाता है, जो हम कह सकते हैं एक तरह का जो डस्ट होता है, किसी भी प्रकार की गंदगी हो सकती है जो कि हमारी बॉडी से निकलना काफ़ी ज़्यादा जरूरी होती है। तो जो हमारा ब्रोंकस होता है तो उसमें क्या होता है, ये ऐसी जो पाइप्स, पाइप जैसा स्ट्रक्चर उसका होता है। तो जब इसके अंदर जो म्यूकस है वो जमा हो जाता है तो उस कंडीशन में जो सांस है वो प्रॉपर नहीं जा पाती है, गैसेस का एक्सचेंज प्रॉपर नहीं हो पाता है, तो उस वजह से Asthma की दिक्कत है वो प्रोड्यूस हो जाती है। तो अगर इसका टाइम पर Treatment नहीं किया तो ये काफ़ी ज़्यादा सीवियर भी होती है। तो इस वजह से अगर आपको थोड़े बहुत सिम्टम्स इसके दिख रहे हैं तो आपको तुरंत से डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ सिम्टम्स के बारे में कि आपको क्या-क्या लक्षण देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा सबसे ज़्यादा कॉमन सिम्टम्स है वो है हमारा शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ। आपको सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होगी। तो जहाँ पे मैंने आपको जैसा कि बताया था, तो फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा वीजिंग। आपको जो जब आप सांस लेते हो एक तरह की आवाज़ आती है जिसको हम घरघराहट की आवाज़ भी बोलते हैं, तो उस तरह की जो आपकी जो आवाज़ है वहाँ पे होगी। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा चेस्ट टाइटनेस, आपका जो चेस्ट है वो टाइट हो जाएगा। फिर जो नेक्स्ट हमारा स्पुटम, आपको जो स्पुटम भी आएगा, कफिंग आपको काफ़ी ज़्यादा होगी और आपको सांस लेने में भी काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होगी। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये एक तरह का रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो जाता है। तो अगर आपको किसी प्रकार का आरआई हो जाता है तो उस कंडीशन में आपको Asthma की प्रॉब्लम वो फेस करनी पड़ सकती है। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा वेट लॉस, जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉमन है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। और कोई भी व्यक्ति उसको सांस की दिक्कत हो और साथ में उसका वेट लॉस भी हो रहा है तो उस कंडीशन में उसको जल्द से डॉक्टर के पास जाना चाहिए। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा वीकनेस, आपकी बॉडी भी धीरे धीरे वीक होने लगेगी और आपको थकावट काफ़ी जल्दी हो जाएगी। तो ये थे कुछ कॉमन सिम्टम जो कि आपको नॉर्मली किसी भी पेशेंट में जो Asthma का पेशेंट होता है उसमें नॉर्मली देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ Causes के बारे में, आखिरकार Asthma होने के क्या-क्या रीजंस होते हैं। तो सबसे पहला रीजन है वो हमारा टोबैको स्मोकिंग। तो यहाँ पे देखिए अगर कोई भी व्यक्ति स्मोकिंग ज़्यादा करता है तो उस कंडीशन में Asthma होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। और डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक ऐसा पता लगाया गया है कि यहाँ पे काफ़ी सारी डेथ है ना वो इसी के कारण होती हैं। फिर जो नेक्स्ट है वो है हमारा एलर्जी। तो अगर कोई भी व्यक्ति उसको किसी भी पर्टिकुलर चीज़ से एलर्जी है तो उसके बाद उसको Asthma होने के चांसेस होते हैं। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा जेनेटिक, कुछ जेनेटिक फैक्टर भी मैटर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहूँगा कि अगर आपके घर में कोई भी व्यक्ति है और उसको Asthma है तो आपकी अगर जो नेक्स्ट जनरेशन आएगी तो उस कंडीशन में हो सकता है उसको चांसेस हो जाते हैं उसको Asthma होने के। फिर जो नेक्स्ट है वो है हमारा रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। अगर आपको किसी भी प्रकार रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो चुका है तो उस कंडीशन में भी आपको यहाँ पे Asthma होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा इन्वायरमेंटल फैक्टर। तो यहाँ पे देखिए कुछ ऐसे इन्वायरमेंटल फैक्टर भी मेंटेन कर दिए, टेम्परेचर वगैरह ऐसे कुछ चीज़ें भी मेंटेन करती हैं, कुछ क्लाइमेट भी ऐसे मेंटेन करते हैं, तो उस कंडीशन में भी ये कुछ कॉजेज होते हैं जिसकी वजह से Asthma है वो हो जाता है। Treatment की बात करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि मैं जो भी मेडिकेशन आपको बता रहा हूँ वो आपको हमेशा डॉक्टर की एडवाइस पे ही यूज़ करनी है। तो जो सबसे पहले टैबलेट आती है वो आती है हमारी ब्रोंकोडायलेटर। तो ब्रोंकोडायलेटर होता क्या है, जो हमारी ब्रोंकाई को डायलेट करती है। जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि उसमें म्यूकस इकट्ठा हो जाता है, तो जो ब्रोंकस होती है जब वो डायलेट हो जाती है तो उस कंडीशन वहाँ पे स्पेसिंग ज़्यादा हो जाती है, तो इसकी वजह से भी जो सांस है वो दूर हो जाती है। तो सबसे ज़्यादा टैबलेट जो कॉमन यूज होने वाली टैबलेट वो हमारी Asthalin फोर एम जी और नेक्स्ट वो हमारी Deriphyllin. ये दोनों टैबलेट काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और काफ़ी ज़्यादा सक्सेस टैबलेट भी है। तो जो हमारे Asthalin टैबलेट जो कि सिप्ला कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है, तो इसके अंदर आपको Salbutamol जैसा कॉम्बिनेशन मिल जाता है और आपको जो Deriphyllin टैबलेट इसके अंदर आपको ईटोफाइलिन और थियोफाइलिन जैसे कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं जो कि आपकी सांस को प्रॉब्लम को दूर करने में काफ़ी अच्छा काम करते हैं। तो यहाँ पे ये दोनों टैबलेट काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हैं, तो आप इनका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको इन दोनों में से एक ही टैबलेट यूज़ करनी है। और कभी कभी तो जब इमरजेंसी कंडीशन होती है तो उस कंडीशन में ये दोनों टैबलेट भी साथ में दी जाती है, लेकिन आपको ये टैबलेट हमेशा डॉक्टर की एडवाइस बाई यूज़ करनी है। और अगर हम बात करें इसकी डोज की, तो आपको ये टैबलेट सुबह शाम दिन में दो बार लेनी होती है। तो कोई भी पेशेंट उसको ज़्यादा दिक्कत है तो उस कंडीशन में आप इसको दिन में तीन बार खाना खाने के बाद इजीली प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो अब जो नेक्स्ट है वो आती है हमारे कुछ एंटीबायोटिक्स। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने एंटीबायोटिक्स लिख रखी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। तो जैसा कि आपको पता है कि जब लंग्स में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तो उस कंडीशन में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के काफ़ी सारे चांसेस होते हैं। तो जो हमारा Asthma वो उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी काफ़ी बड़ा कॉज होता है, तो उस कंडीशन में इसके साथ में कुछ ऐसी एंटीबायोटिक्स भी दी जाती हैं। तो जो हमारी सबसे ज़्यादा यूजफुल एंटीबायोटिक है वो हमारी यहाँ पे डॉक्सोफाइलिन, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, जो कि मार्केट में आपको डॉक्सोन के नाम से इजीली मिल जाती है। तो ये जो एंटीबायोटिक जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, वैसे तो काफ़ी सारे एंटीबायोटिक आती हैं, लेकिन जो आपके Asthma की दिक्कत है उस कंडीशन में आपके लिए ये टैबलेट है जो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है। आप चाहें तो आप कोई भी सिप्रोफ्लॉक्सिन यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो इसमें आप किसी भी प्रकार का और एंटीबायोटिक यूज़ कर सकते हैं। तो अब जो नेक्स्ट है वो आती है हमारी कुछ स्टेरॉइड्स। तो यहाँ पे देखिए जो स्टेरॉइड है वो आपको हमेशा डॉक्टर के एडवाइस पे यूज़ करनी होती है। तो यहाँ पे देखिए जो स्टेरॉइड है जो कि काफ़ी ज़्यादा सेफ होती हैं, लेकिन अगर आप इनको ज़्यादा डोज में लेते हैं या आप ज़्यादा रेगुलर रखते हैं तो उस कंडीशन में आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल हो सकती है। तो यहाँ पे देखिए जो सबसे ज़्यादा यूजफुल स्टेरॉइड है वो होती है हमारी डेक्सामीथासोन और नेक्स्ट है वो हमारे बीटामेथासोन। ये दोनों स्टेरॉइड है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हैं, तो आपको इन दोनों में से एक ही यूज़ करना है, लेकिन इसकी जो डोजेज हैं, इसकी टाइमिंग है वो बिल्कुल फिक्स होनी चाहिए और आपको हमेशा डॉक्टर की एडवाइस पर यूज़ करनी है।
तो जो नेक्स्ट है वो आते हैं हमारे इनहेलर्स। जैसा कि आपने काफ़ी सारे डॉक्टर्स को देखा होगा कि वो जो Asthma के पेशेंट होते हैं उनको कुछ इनहेलर भी सजेस्ट करते हैं। तो जो सबसे ज़्यादा यूजफुल इनहेलर है वो होता है हमारा Asthalin, जो कि इसके अंदर आपको जैसा कि मैंने आपको Salbutamol जैसा कॉम्बिनेशन होता है जो कि Asthma की प्रॉब्लम को दूर करने में काफ़ी अच्छा काम करता है। तो आप चाहें तो इसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको हमेशा डॉक्टर की एडवाइस को ही फॉलो करना है। वैसे तो काफ़ी सारे इनहेलर्स आते हैं जैसे लिवोलिन वगैरह, ऐसे कुछ और इनहेलर्स भी आते हैं जो कि आपके Asthma की प्रॉब्लम में यूज़ किए जाते हैं। तो अब जो नेक्स्ट है वो आते हैं हमारे कुछ नेबुलाइजर। तो यहाँ पे देखिए जो नेबुलाइजर हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होते हैं आपकी Asthma वाली कंडीशन में। तो जो हमारे ब्रोंकस होता है जब उसमें म्यूकस जमा हो जाता है तो उस कंडीशन में कुछ पेशेंट्स को उसमें भाप भी दी जाती है कुछ नेबुलाइजर इंजेक्शन की। तो यहाँ पे देखिए जो सबसे ज़्यादा यूजफुल नेबुलाइजर इंजेक्शन है वो आते हैं हमारे कुछ Repsules भी हम उनको बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा सबसे पहला वो हमारा Asthalin का जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। तो आपको नेक्स्ट साइड में आपको दिख रहा है लिवोलिन, ये दोनों इंजेक्शन है काफ़ी यूजफुल होते हैं जो कि आपको एक साथ पेशेंट को नेबुलाइजर मशीन में भाप के लिए देने होते हैं। तो ये भी काफ़ी यूजफुल होते हैं। और भी काफ़ी सारे आते हैं जैसे बुडेकोर्ट भी आता है, लिवोलिन भी आते हैं, ऐसे काफ़ी सारे Repsules भी आते हैं जो कि Asthma वाली कंडीशन में पेशेंट के अकॉर्डिंग इनको प्रिस्क्राइब किया जाता है। जो नेक्स्ट है वो आते हैं हमारे इंजेक्टेबल वाले Treatment. तो अगर पेशेंट को ज़्यादा ही सीवियर कंडीशन है तो उस कंडीशन में कुछ ऐसे एंटीबायोटिक भी दिए जाते हैं और कुछ ऐसे ब्रोंकोडायलेटर भी दिए जाते हैं। तो हमारे एंटीबायोटिक इंजेक्शन आप चाहें तो इसकी जगह आप कोई भी सेफ्ट्राइक्सोन, मोनोसेफ वगैरह यूज़ कर सकते हैं। और आपको साथ में कुछ ऐसा ब्रोंकोडायलेटर भी देना होता है, जैसे कि मैंने आपको टैबलेट के बारे में बता दिया, Deriphyllin की टैबलेट, तो उसका इंजेक्शन भी आता है। तो इस कंडीशन में आपको Deriphyllin injection देना होता है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और आपको Deriphyllin के साथ में कोई एक स्टेरॉइड देना होता है जिससे कि लंग्स में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो रहा है, उसमें स्वेलिंग हो रखी है, तो उस कंडीशन में आपका जो स्टेरॉइड है वो काफ़ी अच्छा काम करता है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी शो करता है। तो आपको आप चाहें तो एंटीबायोटिक का यूज़ कर सकते हैं। अगर पेशेंट को कोई ज़्यादा सीवियर कंडीशन नहीं है, नॉर्मली दिक्कत हो रही है, तो उस कंडीशन में आपको टैबलेट प्रिस्क्राइब करनी होती है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि Asthma का कोई भी परमानेंट इलाज नहीं है, लेकिन हम इसको कुछ हद तक, कुछ टाइम तक इसको क्योर कर सकते हैं। और आपको अपनी डाइट, आपको अपनी एक्सरसाइज सब कुछ मेंटेन रखना होता है। तो ये था कुछ Treatment जो कि Asthma वाली कंडीशन में यूज़ किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे न्यू अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।